हेलो प्रेंड आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है तो आज हम लेकर आए हैं गेउं के आटे का क्रिश्पी और अच्छेदार नास्ता तो आप लोग देख सकते हैं नास्ता हमारा कुछ इस तरह बनके तयार होने वाला है तो चलिए चलते और बनाना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर हमने लिया हुआ है एक कप गेउं का आटा और उससे आध्या कप रवा और आधा कप हमने यहाँ पर लिया हुआ है बेशन इसके बाद हमने यहाँ पर ली हुई है अजवाइन इसको हम हाँ से मसल कर डाल देंगे यहां पर हमने लिए हुए कस्तूरी मेती इसको भी हमें हाथ से मसल कर डालना है यहां पर हमने लिए हुए सोप, सोप को भी हमने डाल दिया है इसमें इसके बाद लिए हुआ है एक चम्मत बुने हुए जीरे का पाउडर टेस्ट के अंसान नमक, यहाँ पर काली मिर्च पाउडर, और यहाँ पर हमने लिया हुआ है, जिस कप से आटा लिया था, उसी कप से एक चौथाई कप तेल, तो इससे हम इसमें मुहन लगाने वाले हैं, तो इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा डाल के इसको मिलाएंगे, तो यहाँ पर हमने पूरे ओयल को इसमें डाल दिया है, और उसको अच्छे से मिला लेना है, तो यहाँ पर जब इस तरह से लड़ू जैसे बंदने लगे, तो समझ लो हमारा मुहन ठीक मात्रा में लगा हुआ है, इसके बाद हमने लिया हुआ है, उसी कप में गुन-गुना पानी, यहाँ पर मुझे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को लगाना है, एक दम से पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि हमने इसमें पहले से ही मोहन लगाया हुआ था, तो पानी बहुत कम लगने वाला, तो हमारा आटा लगके हो तयार, इसके उपर से हमने थोड़ा सा ओयल डालके फिर से इसको इस तरह से आतों से मसल दिया है, और इसको हम थोड़ी देर के लिए ढखके रग देंगे, तो यहाँ पर हमने लिए एक कटोरी, उसमें हमने अगबग दो चमच ते लिया हुआ है, और यहाँ पर लिया हुआ है, दो चमच आटा, तो इसको हम अच्छे से फेट देंगे, इसको फेट फेट के मुझे लपसी की तरह बना के तयार कर लेना है, इस तरह से फेटना है, तो यहाँ हमने इसको भी फेट के तयार कर लिया है, इसमें गाठें बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, और इदर अमारा आटा भी फूल के त तो इसको हमने लगबग आधे गंटे के लिए छोड़ दिया था तो आटा मारा फूल के अच्छे से तयार हो गया है और इसको हम हलके आतों से थोड़ा-थोड़ा मसल देंगे इसके बाद हम इसकी इस तरह से लोही कट कर लेंगे और इसको हम तिवाई बेलन की साहता से रोट प्रिया कार में बेलेंगे हमें गोल-गोल बनाके तयार कर लेना है इसके बाद हम इसको चांपू से कट कर लेंगे इसको मैं आप लोगों को दो तरह से बताना मता हूंगी देख तो आप इसको इस्प्रेश से हाथों की साहता से बना सकते हैं और इसको बना के तयार कर सकते हैं यहां पर हमने पूरे नास्ते को बना के तयार कर लिया है इसी तरह इसे तेल गरम होने के लिए रख दिया है तो तेल हमारा यहां अच्छे से गरम हो गया है तो हम आप नास्ते को इसमें डाल दिया है और इसको मुझे मीडिया माच में पकाना है और जब तक यह नीचे के और अच्छे से पाकना जाए तब तक बिल्कुल भी मुझे पलटना नहीं है तो यहां पर नास्ता हमारा पक कर तैयार हो गया है आप लोग देख सकते हैं कितना परतदार और करारा बनके तैयार हुआ है आप लोग अगर हमारे चैनल पर पहली बाहर आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस दीवाली आप लोग यह क्रिस्पी और करारा नास्ता एक बार जरूर ट्राइब करें इसी के साथ वीडियो कायल करते हैं मिलेंगे नेस्ट वीडियो में तक तक के लिए बाइबार